नमस्कार अब्टिलाई में आपके साथ मैं हो सिम्रन कौर लखनव मलिहबाद विकास खण माल में उपमुख्य मंत्री केश्वप्रसाद मौरे ने और राज्य मंत्री कोशल किशोर ने विशाल जन सभा को संबोधित किया आपको बताते चले कि उपमुख्य मंत्री केश्वप 168 से भारती जंता पार्टी के उमीदवार जैदेवी कोशल को भारी महुमत से विजयी बनाए और जंसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने केंद्र तथा उत्तर प्रदेश की योगी सरकार द्वारा गरीबों तथा किसानों को उनके लिए कल्यान कारी योजनाओं को दोहर समाजवादी पार्टी के सरकार की जाती गतनीतियों पर जम कर हमला बोला उपमुखी मंत्री ने कहा कि हमारी सरकार ने गरीब किसान तथा वंचितों को उनका हाग किसी बेदभाव के बिना पहुचाने का काम किया है सपा की सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश में 2017 से पहले के सपा सरकार 2022 विधान सबचुनाओं में भारती जनता पार्टी की उमीदवार जैदेवी कौशल को भारी महुवत से विजई बनाए और अपील करते हुए यह भी कहा कि बीजेपी की सरकार बनते ही अधूरे रहे गए विकासकारियों को पुनहै पूरा किया जाएगा हजारों की संख्या में लोग उपस्तित रही तो 325 विजई गीते थे 2022 में भी 300 से अधिक सीटे हम फिर गीते जा रहे हैं पूरे पिस्तास चमया यहां पर कहितर के जा रहा हूं और एक नारा मैं यूपी मर में लगाता हूं नारा मेरा क्या है सव में 60 प्रिसत ओट हमारा है 40 प्रिसत ओटों में बटवारा है और बटवारे वाले ओटों में भी हमारा है हब आप कहोगे क्यों है तो मैं कहता हूं सबका साथ सबका विकास हम कर रहे हमारे लिए गरीब गरीब एक समान हिंदू हो या मुसलमान है कि नहीं बताइए हमारे लिए किसान किसान एक समान हिंदू हो या मुसलमान हमारे लिए बेटी बेटी एक समान हिंदू हो या मुसलमा स्रियाक्लेस शयादोची के लिए कुछ भी समान नहीं होता तो उनके लिए कबरिस्दान उनको में पूरा क्या-क्या कहानी बताओं मैरी माताओं बहनों की जब वो देश के प्रणान मुंती बने आप बताओं पहले गाओं में रहने वाली मेरी माताओं महने तबी किसी के घर में संचाने गरीब के घर में था क्या क्या वारी बाटी रहे गए अभी जो भारत सरकार का बजट आया है असी लाख और गरीबों को घर बनाने का उसमें फैस्टा किया गया है जिसका अपना पक्का मकान न रहे मेरे बहुत सारे लोग है जिनको भरत दावत सा पेंसन मिरती है UFT Live के लिए राम किशुर यादव के रिपोर्ट